Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
कच्ची इमली, जिसका नाम ही सुनकर मुंह में पानी आ जाता है। कच्ची इमली खाने के ढेरों सारे फ़ायदे हैं। कच्ची इमली में पर्याप्त मात्रा में आयरन पाया जाता है, जो कि खून की कमी को दूर करने में सहायक है। इम्यूनिटी को मजबूत करने के लिए इमली का प्रयोग किया जाता है। इससे इम्यून सिस्टम मजबूत होता है। मोटापा कम करने के लिए इमली का सेवन कर सकते हैं। और ये कच्ची इमली गर्भवती महिलाओं को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है। आज हम बना रहे हैं कच्ची इमली का अचार, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटा सा होता है। कच्ची इमली को हमने धुल लिया है और इसको थोड़ी देर धूप में सुखा लिया है। इसका पानी अच्छे से सूख गया है। अभी हम इमली के छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे ताकि इसके हम अचार बना सकें। ये इमली एकदम सॉफ्ट होती है, इसे हाथ से ऐसे तोड़ेंगे तो ये आसानी से टूट जाएगी। अगर आप चाहें तो चाकू से भी इसे काट सकते हैं, छोटे बड़े पीस जितने भी बड़े आपको चाहिए। इमली के हमने छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं। अचार में डालने के लिए हमने लहसुन और मिर्ची को दरदरा करके ले लिया है। अचार का मसाला ले लिया है। अचार का मसाला कैसे तैयार करते हैं, अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप देख सकते हैं। थोड़ा सा हल्दी पाउडर लिया है, मिर्ची हमने कुटी हुई ली है, आप चाहे तो पिसी हुई भी डाल सकते हैं, लेकिन इससे कलर और टेस्ट बहुत अच्छा आता है। खड़े मसालों को हल्का सा भून करके ले लिया है, सौंफ, खड़ी धनिया और मंगरेल। थोड़ा सा सरसों का तेल लिया है, बहुत ज़्यादा तेल का हम यूज नहीं करेंगे, बस हल्का सा ही तेल चाहिए। नमक स्वादानुसार। बड़े बर्तन में हम इमली को डाल लेते हैं ताकि ये सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिलाते बने। इमली को हमने डाल लिया है। अचार का मसाला डालेंगे। मसाला हमें बहुत ज़्यादा नहीं यूज करना है, बस हल्का सा ही डालना है। लहसुन और मिर्ची डाल देते हैं। अगर आपको अचार तीखा पसंद है तो मिर्ची आप ज़्यादा डाल लें। हल्दी पाउडर डाल देते हैं, कुटी हुई मिर्च डाल देते हैं, खड़े मसाले, सरसों का तेल और नमक। इन सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिलाएंगे। मसाले अच्छे से इमली में चिपक जाएं तब तक हम इसे मिलाएंगे। मसाले अच्छे से मिल गए हैं और ये इमली का टेस्टी अचार बनकर के तैयार है। अचार को किसी एयरटाइट डिब्बे में रखें या चीनी मिट्टी के बर्तन में रखें, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। कच्ची इमली का खट्टा चटपटा तीखा अचार ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और इसे आप एक बार बनाएंगे तो इमली आप ढूंढते रहेंगे कि मुझे कच्ची इमली कहीं से मिल जाए और मैं ये अचार बना लूँ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। पकी हुई इमली की चटनी तो आपने बहुत बार खाई होगी, एक बार कच्ची इमली का अचार बना करके देखें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा आपको। इमली का ये अचार बनाते समय बस थोड़ा सा ध्यान देना है कि इसमें का पानी अच्छे से सूख जाए तो ये अचार बनाएं और फिर इसे आप चाहे जितने समय तक रखे रहें ये ख़राब होने वाला नहीं है। ये अचार देख करके आपके मुंह में पानी तो ज़रूर आया होगा, क्योंकि खट्टी चटपटी इमली जो है। तो एक बार कच्ची इमली का अचार बना करके खाएं और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये अचार कैसा लगा। दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you for watching my video.